Hello guys welcome back to ComicHind. हम आ चुके हैं thor के एनुअल पार्ट में। तो अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए। चलिए शुरू करते हैं। 300 सालों से हर एक दिन हाई एल्फ एवरड्रॉप अपनी मेडिटेशन से उठता है और वो भी सूरज निकलने से पहले। उसके दिल में खुशी होती है और आंखें चमकती होती हैं। वो हमेशा एक मकसद के साथ उठता है। उसको अंदर से विश्वास है कि उसके काम से ये दुनिया बेहतर बनेगी, खासकर आज, क्योंकि आज बहुत बड़ी सेलिब्रेशन होने वाली है। आज का दिन स्पेशल है। एवरड्रॉप कयाक के पेड़ की रखवाली करता है। इसका सीड लिया गया था वर्ल्ड ट्री से, जिसको कि ट्री ऑफ लाइफ कहा जाता है, जो नौ रियासतों की रियलिटी को एक साथ बांधे हुए है। ये वाला पेड़ अपने आसपास वालों को बहुत ही ज्यादा खुशी और विकास करता है। एवरड्रॉप पक्का करता है कि डेली उस पेड़ को अटेंशन और प्यार मिले, क्योंकि यूनिवर्स का सच तो ये है कि अगर तुम अपनी लाइफ में लव और जॉय चाहते हो तो तुम्हें इस वर्ल्ड को वही देना होगा। वो उस पेड़ को गाते हुए फील कर पाता है, बट बदकिस्मती से यूनिवर्स का एक और सच है कि लाइफ कभी भी फेयर नहीं होती। हम देखते हैं कि उस पेड़ में कोई होता है जो उसको खींच लेता है। तो आज वो दिन आ चुका है। लाइट एल्व ऑफ अल्फाहाइम स्वागत करने वाले हैं सभी रियासतों से बुलाए हुए मेहमानों का। आज यूनिवर्स में पार्टी होने वाली है। तो लेडी फेदरवाइन पूछती है, बस बीटल तैयारी कैसी चल रही है? तो वो कहता है, लेडी बहुत अच्छे से, यहाँ के सभी मेजर हाउस आ चुके हैं, उनकी देखभाल अच्छे से की जा रही है और कहीं भी कोई दिक्कत आ रही है तो उसको ठीक किया जा रहा है। तो वो कहती है, मैं ये समझूं कि आज के जश्न के लिए सब कुछ रेडी है। तो वो कहता है, हाँ आप ये समझ लीजिए। इसी के साथ मैं आपको मिलवाना चाहूंगा हाई हेल्थ एवरड्रॉप से। ये कयाक के केयर टेकर हैं जो कि आज का सेंटर पीस होने वाला है। तो एवरड्रॉप उसके आगे झुकता है। तो लेडी पूछती है, आज आपके पेड़ की चमक कैसी होने वाली है? तो वो कहता है, बहुत ही चमकीली और सच्ची। मैं आपसे एक फेवर लेने के लिए आया हूँ। मैं आज आपको और आपके कोर्ट को एक गिफ्ट देना चाहूंगा, खास करके हाई फादर thor ओडिनसन को। उनका एसगार्ड इतना दानी जो है, अगर उन्होंने हमें अपने महान पेड़ का सीड नहीं दिया होता तो मुझे वो पेड़ कैसे मिलता। तो लेडी कहती है, हाँ क्यों नहीं, ये तो बहुत अच्छा है, आप इसके बारे में बस बीडल से बातचीत कर लीजिए। मुझे लगता है हमारे फाइनल गेस्ट के दूत यहाँ आ चुके हैं, तो वो भी पहुंचते ही होंगे। तो वो कहती है, आप आज एंजॉय कीजिए, और वो वहां से चली जाती है। वो वहां जाके स्पीच देती है कि मुझे अच्छा लगा कि आप सभी लोग यहाँ पे आए। आज हम सालगिरह मनाने वाले हैं उस गंदे टाइम की जो हमने देखा था। सभी को उस युद्ध के बारे में पता ही है जो कि था वॉर ऑफ रेल्म। उस युद्ध में सभी दस रियासतों के सभी छोटे या बड़े हीरोज इकट्ठा होकर लड़े, उनसे लड़े जिनको डर, झूठ और ब्लड शेड से पावर मिलती है। आज हम जश्न मनाएंगे और उन शहीदों को भी याद करेंगे, इसीलिए मुझे ज्वाइन कीजिए और उन हीरोज का स्वागत कीजिए जिन्होंने अपना खून बहाया हमारे साथ। स्वागत कीजिए एसगार्ड के योद्धाओं का और ऑल फादर thor ओडिनसन का जो कि है गॉड ऑफ थंडर। thor उसको कहता है आपसे मिलके अच्छा लगा लेडी। तो वो कहती है मुझे भी अच्छा लगा, तो आप और आपके साथी रेडी हैं हमें ज्वाइन करने के लिए? तो वो कहता है हाँ, मुझे बस बायफ्रॉस्ट का गेट खोलना है। तो वो एक और ग्रुप का स्वागत करती है जिनके हीरोज अलग अलग रियासतों से हैं। वो स्वागत करती है लीग ऑफ रेल्म का। वो कहती है उनके साथ ही आए हैं मिडगार्ड से स्पाइडरमैन, बट ये तो हॉकाई होता है। वो शर्मिंदा होता है, वो कहता है ये क्या हुआ? तो thor कहता है इनका मतलब है कहने का हॉकाई, ये मिडगार्ड का महान योद्धा है जो हमारे साथ उस युद्ध में लड़ा। तो वो लोग कहते हैं हमने तो इसको नहीं देखा। तो thor चुपके से उस लेडी को कहता है मुझे माफ करना, स्पाइडरमैन नहीं आ पाया। तो thor कहता है क्लिंट मुझे माफ करना, थोड़ी सी कंफ्यूजन हो गई थी। तो वो कहता है स्पाइडरमैन सच में? तो thor कहता है वो तो एक गलती थी, बट स्पाइडरमैन ने भी हमारा साथ दिया था ना। अभी वहाँ पे एक बोना कहता है तुमने तो कहा था कि ब्लैक पैंथर आएगा उस स्पाइडरमैन की जगह पे। तो हॉकाई कहता है वेट, तुमने मुझसे पहले कितने लोगों को कांटेक्ट किया? तो वो लेडी कहती है फ्रैंक कास्टल भी बिजी था। तो हॉकाई कहता है पनिशर वो तो हीरो भी नहीं है। तो यहाँ हम देखते हैं कि एवरड्रॉप सब कुछ देख रहा होता है और लगता है कि जैसे उस पे किसी ने कब्जा किया हुआ है। तो यहाँ पे कोई खाना खा रहा है, कोई निशाने लगा रहा है और thor ने एक बड़े से पत्थर को उठाया हुआ है जिसपे एक बड़ी सी बिल्ली है। तो हॉकाई कहता है क्या ये इस बिल्ली से रेसलिंग करने वाला है क्या? और हम देखते हैं कि खाना पीना चल रहा है और जश्न मनाया जा रहा है। अभी वहाँ पे एवरड्रॉप आता है, वो कहता है गुड इवनिंग, आपसे मिलके बहुत अच्छा लगा ऑल फादर, मैं हूँ एवरड्रॉप और मैं ओयाक का केयर टेकर हूँ। काफी सालों पहले आपके पिताजी ने मुझे इसके लिए एक सीड दिया था आपके महान पेड़ का। अगर ये पेड़ नहीं होता तो लास्ट युद्ध के बाद हमारे जंगलों में अभी भी पेड़ नहीं उगते। आपकी इस काइंडनेस के लिए मैं आपके लिए एक गिफ्ट लेके आया हूँ। वो लेडी कहती है ओ मैं तो इसके बारे में भूल चुकी थी। तो thor कहता है तुमसे मिलके अच्छा लगा। तो एवरड्रॉप कहता है मैं आपके लिए उस पेड़ का एक रेयर फल लेके आया हूँ, ये आपको और ज्यादा मजबूत बनाएगा और आपके लिए खुशियाँ लेके आएगा। तो thor कहता है मुझे ये बहुत अच्छा लगा। अभी हॉकाई के सामने भी कुछ खाना आता है, वो कहता है क्या ये हमें खाना है? तभी वो फूट जाता है और वहाँ सभी लोग बेहोश होने लगते हैं और जो फल thor के सामने पड़ा होता है वो उसके मुंह पे जाके चिपक जाता है। तो यहाँ हम देखते हैं कि thor पहले वाले टाइम में पहुंच चुका है। यहाँ पे लोकी उसको बड़े बड़े जेंट से पिटवा रहा है। तभी thor को आवाज आती है चलो एक गेम खेलते हैं, इस गेम का नाम होगा हमें क्या मिलता है। I think ये कितना सिंपल है ना, इसके लिए कोई भी नियम नहीं है। हम टाइमलाइन में से एक thor को उठाने वाले हैं जो कि टाइम से पीछे चल रहा होगा। अभी thor सोचता है ये क्या लोकी, मुझे ये याद है ये वो टाइम है जब लोकी धरती पे कब्जा करना चाहता था, इसी दिन तो हमने अवेंजर को बनाया था। तो वो आवाज कहती है कि ये तुम्हारा पास्ट है, एक यंग thor जिसमें कि बहुत ही ज्यादा पावर है और हम उसको थोड़ी सी नॉलेज देने वाले हैं। तो हमें क्या मिलेगा जब हम उसे ये बताएंगे कि लोकी ने अभी क्या बुरे काम और करने हैं।
thor कहता है ये क्या है, ये तुम्हारी गेम्स हैं भाई, मैं तुम्हें साफ साफ देख सकता हूँ, तुम्हारी ये चालें नहीं चलने वाली। और लोकी कहता है थंडर गॉड, अभी तुमने लोकी को हराया नहीं है। तो thor कहता है मैं तुम्हें कितनी बार हरा चुका हूँ, मुझे नहीं पता ये तुम्हारी क्या चाल है, बट मुझे लगता है मैं कई सालों का पेन यही मिटा सकता हूँ। तो वो उस पर हमला कर देते हैं और लोकी कहता है तुम्हें पता है ना लोकी तुम्हारा मुकाबला कर सकता है। अभी thor कहता है और ज्यादा झूठ नहीं, और वो सभी को बिजली से झटका देता है। thor कहता है नहीं ये सच नहीं है, ये मैंने क्या किया। तो उसे आवाज आती है ओ वैसे ये सच में है। वैसे इस रियलिटी में सभी कुछ पहले जैसा नहीं है, जैसे कि जिस चट्टान पे तुम और लोकी लड़े थे वहाँ तुम्हारे ज्यादा दुश्मन नहीं थे, बट यहाँ तुम्हें एक पुराना दुश्मन मिलने वाला है और वो है मैनकॉक, एक बहुत ही बड़ा मैनकॉक। यहाँ हम देखते हैं कि वो thor को कश्ती में बिठा के पेड़ के पास ले जाता है। वो कहता है तुम्हें पता है इस टाइम तुम्हारे सभी दोस्त सोए हुए हैं, तुम्हारा दिमाग दो यूनिवर्स के बीच में फंसा हुआ है, तो मैं अपना थोड़ा सा बोझ हल्का करना चाहूंगा। तुमने देखा मुझे तुम्हारे यूनिवर्स में आने में कितना ही ज्यादा टाइम लगा। ओ हाँ मैं तो भूल ही गया, मेरा नाम है वेल्क और मैं किसी अलग यूनिवर्स से हूँ। और वो अपने असली रूप में आ जाता है। तो मैं कहाँ पे था? हाँ मुझे इस यूनिवर्स में पहुंचने में काफी टाइम लगा। मैंने आके देखा कि यहाँ के लोग कितने शांति से रहते हैं। सच बताऊं मुझे देख के बहुत ही ज्यादा चिंता हुई, क्योंकि मैं तो उन लोगों में से आता हूँ जो केओस और वॉयलेंस पे जीते हैं। तुम्हारा जो लास्ट युद्ध हुआ था उसे देख के तो मुझे ऐसा लगा कि शायद मैं यहाँ पे भूखा मरने वाला हूँ, बट मुझे बाकी रियासतों के बारे में जान के अच्छा लगा। और वो thor को उठा के पटक देता है। वो कहता है जितना मैं बता सकता हूँ तुम्हारी रियासत में हर तरह का केओस और वायलेंस है। मुझे ऐसा लगा कि ऐसी जगह मुझे सौ सालों में भी नहीं मिलने वाली। तभी वहाँ पे thor के दोनों कौवे भी आके बैठ जाते हैं। वो कहते हैं आज इसको इस दिन का पछतावा होने वाला है और हम इसके हर पल को याद रखने वाले हैं। वो कहता है जिसको खुद पे बहुत ही ज्यादा प्राउड होता है उसको हार कभी नहीं पचती। thor बुरी हालत में पड़ा हुआ है। तभी मैनकॉक उसे कहता है क्या तुम मुझसे लड़ भी नहीं पाओगे छोटे से गॉड, तुम कुछ नहीं हो। वेल्ग उसको कहता है ये सब कुछ अच्छे से हो रहा है, बस थोड़ा सा और टाइम, उसके बाद हर जगह केओस होगा और दावत भी होगी। और सोचता है कि उसके कौवे उसको रियलिटी दिखा रहे हैं, सभी लोग उस प्लांट की वजह से बेहोश पड़े हैं, मेरा हैमर, मुझे इनको जगाना होगा। वेल कहता है तुमने देखा thor, मैं एक चींटी के जैसा हूँ, मुझे अपनी कॉलोनी के लिए फूड चाहिए। जब मैंने तुम्हारे घर में काफी ज्यादा केओस मचा दिया तो मेरे भाई भी यहाँ आएंगे और वो तुम सभी को नहीं छोड़ेंगे। तुम्हारी आत्मा को रियलिटी के बीच में भेज के मैं तुम्हारे यंगर thor को जहरीला बनाने वाला हूँ। उसको बस पता होगा हेट और डर का। वो उसको कहता है जब तुमने अपने भाई लोकी को भी मार दिया और तुम मैंगोक से भी हार गए तो ऑडी ने तुम्हें देश निकाला दे दिया। तुम्हारे दिल में पछतावा था और शेम थी, तुम्हारे दिल में खौफ था कि तुम अभी ताकतवर नहीं हो और ना ही तुम योग्य हो। वो डर हेट में बदल जाता है। तुम एक अलायंस बनाते हो, तुम वो करते हो जो तुम्हें अंडरवर्ल्ड से फ्री होने के लिए करना पड़ेगा। तुम हेला के चैंपियन बनते हो, तुम मुर्दों की सेना को, तुम बड़े बड़े जायंट्स को, या किसी भी नीच जीव को ले जाते हो एसगार्ड की ओर। मिडगार्ड के योद्धा तुम्हारे सामने खड़े होते हैं, बट वो टिक नहीं पाते। तुम कहलाते हो Thor Bor-Kin, god of blood and thunder. Thor Bor-Kin यहाँ आने वाला है तुम्हारे खून में नहाने के लिए। अभी एक एरो आता है जो उस चीज को thor के मुंह से निकाल देता है। वो चौंक जाता है, ये क्या हुआ, और उस पे भी एक बड़ा सा तीर छोड़ा जाता है। हॉकाई कहता है हमें जगाने के लिए थैंक यू, बट ये तुम्हारा टाइम है राइज और शाइन करने का बड़ी, ये नैप लेने का टाइम नहीं है। तो thor कहता है तुम लोग सेफ जगह पे चले जाओ, मैं इन विलेंस को संभाल लूंगा। वो अपने हैमर को बुलाता है और वो कहता है अभी मैं जाग गया हूँ तो तुम्हें मुझसे लड़के अच्छा लगेगा। तो वो कहता है फाइट, तो तुम्हें क्या लगा कि मैंने तुम्हें बेहोश क्यों किया था? मैं यहाँ पे फाइट करने के लिए नहीं आया, उसके लिए तो मैं इसको लाया हूँ ना, मैं तुम्हारे यूनिवर्स की लाशों को खाने के लिए आया हूँ। तभी bor-kin thor पे हमला कर देता है। वो कहता है बातें बहुत हो गई, बट thor उसके वेपन को पटक देता है। वो कहता है नहीं हे वेल, तुम्हें मेरी लाइटनिंग खानी है। तभी thor उसको जबरदस्त झटका देता है। bor-kin उस पे हमला करने के लिए आता है। वो कहता है मैं शराब में तुम्हारे ब्लड को मिला के पीऊंगा। तो thor कहता है आज तो नहीं। वो अपने हैमर से उसके मुक्के को रोक देता है। वो उसे कहता है वेल्ग ने तुम्हारी पूरी लाइफ को जहरीला बना दिया है, मैं तुम्हें खुद पे अटैक करने के लिए माफ कर दूंगा। वो उसको दबोच लेता है। वो कहता है अभी तुम्हें पता लगेगा कि तुम्हारी लाइफ क्या हो सकती थी एज अ ऑल फादर, और वेल्ग ने जो हमारे बीच में कनेक्शन बनाया है, मैं तुम्हारा घर वापसी का रास्ता देख सकता हूँ। मैं बाइफ्रॉस्ट का यूज करते हुए तुम्हें वापस भेज दूंगा, तुम्हें एक नया स्टार्ट मिलेगा। बट एक बात याद रखना कि अगर तुमने मुझे या मेरे चाहने वालों को दोबारा धमकाया तो मैं तुम्हारे टुकड़े टुकड़े करके हर जगह बिखेर दूंगा। तभी वेल्ग उठता है। वो कहता है तुम्हें नहीं पता तुम किसको फेस कर रहे हो, अगर तुम्हें थोड़ा सा भी क्लू होता ना तो तुम यहाँ पे अकेले नहीं होते, तुम यहाँ से भाग जाते। तो thor कहता है किसने कहा कि मैं अकेला हूँ? तभी हॉकाई कहता है मुझे ये खिला हुआ प्याज अच्छा लगा, तुम कहीं डीप फ्राई मत हो जाना। तो वेल कहता है किसी और टाइम, और वो वहाँ से गायब हो जाता है। हॉकाई कहता है तुम ठीक हो? तो thor कहता है हाँ मैं ठीक हूँ। लाइफ में हमें ये मौका कब मिलता है ये देखने का कि अगर हम किसी और रास्ते पे चलते तो हमारा क्या होता। तो हॉकाई कहता है उसकी दाढ़ी तो काफी अच्छी थी। तो सिर्फ उसको मजाक में कहती है तुम्हें पता है हॉकाई क्या कह रहा था कि उसे भी कैट रेसलिंग सीखनी है। और कहता है सच में? हॉकाई कहता है क्या? तो गाइस इसी के साथ हमारा ये पार्ट खत्म होता है। और वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक भी कर दीजिए। हम भी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।